नमस्कार, मैं रुस्तम सिंह राणा और आप देख रहे हैं tharu samachar. आज हमारे साथ हैं नानकमत्ता के लोकप्रिय विधायक माननीय DrPremSinghRana जी। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है, आपने अपने व्यस्ततम कार्यक्रम में हमारे लिए समय निकाला।
tharu samachar परिवार को बहुत बहुत मेरी ओर से धन्यवाद और शुभकामनाएँ और मेरी ओर से बहुत विशेष आशीर्वाद।
अ, सर, सबसे पहला तो मेरा ये सवाल है, अ, कई लोग, अ, हमारे दर्शक जो हैं और कई लोग जनता ये पूछ रही थी कि एक बार आपका इंटरव्यू लें और जानें आप विकास के कार्य क्या-क्या चल रहे हैं, आपकी रिपोर्ट क्या-क्या है, आपकी रिपोर्ट कार्ड के बारे में लोगों ने कहा था एक बार आप उनसे चर्चा करें। तो सर, 10 साल के, अ, लगभग, अ, जनता ने आपको जो है 2 बार भारी मतों से जिताया है। आपने जनता के लिए यहाँ पर आपका जो रिपोर्ट कार्ड है एक बार वो जनता के सामने हमें बताएँ।
देखिए, 2012 में नानकमत्ता विधानसभा की बागडोर हमने संभाली। नानकमत्ता संपूर्ण रूप से ग्राम पंचायत थी। नागर नानकमत्ता को हमने नगर पंचायत का दर्जा दिलाया और आज शुरू हुई, वो आज मिलक में चल रही है। इसी तरह से हमारा ये जो नानकमत्ता का जो हॉस्पिटल है, स्वास्थ्य के दृष्टि से अगर हम देखें तो नानकमत्ता हॉस्पिटल हमारा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र था। उसके बाद हमने उसका उच्चीकरण कराया सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में। और डॉक्टर की हमारे पास कमी थी, पिछले कार्यकाल में विपक्ष में हम बैठे थे तो कोई भी डॉक्टर हमें नहीं मिला। इस कार्यकाल में हमारे पास यहाँ पाँच पाँच डॉक्टर हैं, पूरा स्टाफ है और हमने ऑक्सीजन प्लांट से लेकर कंसनट्रेटर वगैरह सब की व्यवस्था करी है। यहाँ तक कि हमने अभी जनरेटर की भी व्यवस्था करी है और एक हमारे डिजिटल एक्सरा की मशीन की भी व्यवस्था करी है। नानकमत्ता हॉस्पिटल हमारा बहुत ही अच्छा बना है और यहाँ डॉक्टर की कमी नहीं है। कुछ एक फिजिशियन वगैरह आने वाले हैं, वो भी हम लाएँगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से अगर हम देखें तो कई जगह हमने स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम किया है, चाहे हमारा वो साधु नगर है या मैना झुंडी है, और जितने भी ए एन एम सेंटर हैं इनको आयुष्मान सेंटर के रूप में भी विकसित करने का प्रयास किया है। तीसरी बात, स्वास्थ्य एवं शिक्षा की बात अगर हम करें, शिक्षा के क्षेत्र में हमने बहुत बड़े काम किए हैं। शिक्षा के क्षेत्र में नानकमत्ता विधानसभा में एक हमने एकलव्य विद्यालय बनाया है। नानकमत्ता विधानसभा में हमने केंद्रीय विद्यालय की स्थापना की है। नानकमत्ता विधानसभा में हमने पॉलिटेक्निक कॉलेज की व्यवस्था करी है। इसी के साथ साथ हमने डिग्री कॉलेज की हमारी सैद्धांतिक स्वीकृति मिल गई है, वित्तीय स्वीकृति के लिए प्रस्ताव हमारा प्रस्तावित है। बहुत जल्दी डिग्री कॉलेज इसी सेशन में खुलने का माननीय मुख्यमंत्री और माननीय उच्च शिक्षा मंत्री ने आश्वासन दिया है। तो शिक्षा के क्षेत्र में हमारा एक विद्यालय जो ऐसा भी है वो उच्चीकरण में जाए गया हुआ है प्रस्ताव। वैसे तीन गए हैं, लेकिन हमारी सरकार एक विद्यालय उच्चीकरण के लिए कह रही है, तो हाई स्कूल को इंटरमीडिएट में उच्चीकरण करेंगे। तो मेरी दो प्राथमिकताएं हैं, एक हमारे ऐसा भी का हाई स्कूल कॉलेज और एक हमारा गोविंदपुर का हाई स्कूल कॉलेज, वो दोनों उच्चीकरण हमारे होंगे। रही बात आश्रम पद्धति विद्यालय की जो प्रक्रिया है, जितने विद्यालय हमारे आश्रम पद्धति में, चाहे वो नानकमत्ता विधानसभा का है, चाहे वो खटीमा विधानसभा का है या गूलर भोज यानी कि गदरपुर विधानसभा का है, इन सब के विद्यालयों का लेटर मैंने दिया है और लेटर मैंने देने के बाद भी उसके उच्चीकरण की कार्रवाई हमारी गतिमान है। तीसरी बात, हमारा एक भारत सरकार में एक प्रपोजल था जनजाति विश्वविद्यालय का गया है, जो 600 करोड़ का प्रोजेक्ट है। उसमें माननीय मुख्यमंत्री और निवर्तमान मुख्यमंत्री और हमारे उच्च शिक्षा मंत्री की मोहर लगी है और वो हमारा सितारगंज सिडकुल में बनेगा, जिसमें हमने बावन एकड़ ज़मीन का प्रस्ताव दे चुका है। और माननीय हमारे केंद्रीय मंत्री जनजाति मामले अर्जुन मुंडा जी से बात हुई है, वो बहुत जल्दी हमारे को जनजाति विश्वविद्यालय देंगे, वो पत्रावली हमारी गतिमान है। रही बात हमारे अवस्थापना सुविधा में, चाहे अगर हम बात करें तो इस क्षेत्र में जैसे बिजली से संबंधित अगर बात करें तो ये बिजली का नानकमत्ता में एक सब डिवीज़न था, जिससे हमारा झनकट से लेकर पेनिया का इधर का एरिया और हमारा लामाखेड़ा पसेनी और पूरा एरिया एक नानकमत्ता बिजली घर पर निर्भर था। इस बिजली घर की समस्या का समाधान करने के लिए पिछले कार्यकाल में ने हमने सब डिवीज़न झनकट में स्थापना कराई और झनकट में सब डिवीज़न की स्थापना होने के बाद इस नानकमत्ता में जो लोड पड़ता था वो लोड कम हुआ है। अभी मेरा दूसरा बिजली घर हमने लामाखेड़ा में स्वीकृति करा दी है, उसकी ज़मीन का भी पैसा आ गया है और अक्टूबर में उस, उस जो हमारा बिजली घर है उसका निर्माण कार्य होगा। तीसरी बात रही कि हमारे पास जो स्टेडियम की बात चल रही है, वो स्टेडियम मिनी खेल स्टेडियम की माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा घोषणा थी। माननीय मुख्यमंत्री जी ने आश्वस्त किया और माननीय मंत्री जी, खेल मंत्री जी के माध्यम से ये प्रस्ताव हमारा भारत सरकार को खेलो इंडिया पर गया है। खेलो इंडिया से बहुत जल्दी स्वीकृति मिलने वाली है और इसका, इसकी ज़मीन भी हमें उपलब्ध हो गई है। हमने दो जगह प्रस्तावित की है, या तो डोहरा में होगा या बिरिया में, लेकिन जो मतलब खेल विभाग के अधिकारी कहेंगे उस जगह पे हमारा बनेगा। पहले हमने बौली साहब के पास में किया था, उसमें ज़मीन हमारे नाम भी हुई थी, लेकिन वन फॉरे सिंचाई विभाग की आपत्ति लगने के कारण हमने दूसरी जगह प्रस्तावित किया है। रही बात अगर विकास की दृष्टि से हम देखें तो हमारे यहाँ tharu विकास भवन, जैसे खटीमा में बहुत चर्चा थी कि tharu विकास भवन हमने बनाया, उससे दुगना अच्छा tharu विकास भवन यहाँ एसी से सहित बन रहा है, उसकी छत पड़ने वाली है। क्योंकि दो साल कोविड होने के कारण कुछ विकास कार्य धीमा हुआ था, लेकिन अभी माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के नेतृत्व में ये विकास कार्य बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। तीसरी बात रही, हमने अभी वाटर स्पोर्ट्स का मेरा बहुत लंबा प्रयास था और मैंने लगातार वाटर स्पोर्ट्स के लिए काम किया है और हमने उसका शुभारंभ कर दिया। वाटर स्पोर्ट्स के काम से आज पूरे देश और विदेश से मुझे कॉलें आ रही हैं, मुझे शुभकामनाएं और बधाई दे रहे हैं।
अ, सर, कई सारी उपलब्धियाँ हैं आपके पास गिनाने के लिए। अ, मेरा सवाल ये है कि क्या भाजपा आपके ऊपर विश्वास नहीं कर पा रही है, जिस तरह से दो नाम आ रहे हैं, एक राकेश राणा जी भी दावेदारी कर रहे हैं जो कि एसटी मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, दूसरे श्रीपाल जी भी दावेदारी कर रहे हैं जो संघ से बहुत बड़ा पद छोड़कर आए हैं। क्या आप इसे क्या देखते हैं आप?
देखिए, भाजपा का तो ये विषय नहीं रहा। विषय ये है कि जो भी विधानसभा का में जब चुनाव आते हैं, चुनाव के समय में हर प्रत्याशी या हर कैंडिडेट, हर उम्मीदवार अपनी भावनाओं को रखता है। वो BharatiyaJanataParty से के कार्यकर्ता हैं, उनका अधिकार है अपना टिकट मांगने के लिए। लेकिन मैं ये विश्वास के साथ कहना चाहता हूँ कि दो साल का कार्यकाल निर्विवाद रहा है। दो साल के कार्यकाल में जितनी उपलब्धियाँ हमने की है, यहाँ की जनता भी देख रही है। टिकट हाईकमान जिसको देगा वो हम चुनाव लड़ाएंगे। और मुझे लगता है कि पार्टी ऐसा गलत डिसीजन नहीं लेगी, जीते जिताऊ कैंडिडेट को ही सर्वे के आधार पर टिकट देगी।
सर, ऐसी भी चर्चा आ रही है कि आप एक तरह से निर्दलीय या फिर कांग्रेस से भी टिकट ले सकते हैं, इस बात पर आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, मैं BharatiyaJanataParty का एक कर्मठ सिपाही हूँ। BharatiyaJanataParty ने आरक्षण जब हुआ था तो मुझे डिग्री कॉलेज में एक असिस्टेंट प्रोफेसर के नाते मैं वहाँ नौकरी कर रहा था। उन्होंने ढूंढ के मुझे यहाँ लाया है, इतना सम्मान दिया है। मैं BharatiyaJanataParty का सिपाही हूँ, जहाँ BharatiyaJanataParty के लिए काम करता हूँ। मैंने कभी गलत डिसीजन लेने की कल्पना नहीं की है और ना करूँगा, क्योंकि इतना बड़ा सम्मान मिला है, भविष्य और अच्छा है। अभी हमारी उम्र ही क्या हुई है, अभी तो बहुत आगे जाएंगे।
आ, सर, एक और सवाल है और कई लोग पूछते हैं कि जो साधु नगर से जो रोड जाना था, जो पुल का निर्माण होना था, जो सिडकुल को जोड़ता था सर, उस पर बत्तीस करोड़ का कुछ फंड आया था, वो आप नहीं उसे यूज़ कर पाए, क्या ये बात सच है? एक खबर भी मैंने देखी थी इस संबंध में।
देखिए, साधु नगर के पुल मेरी पहली प्राथमिकता थी। हमने पूरा प्रयास करके वर्ल्ड बैंक की योजना से बत्तीस करोड़ की स्वीकृति लाई, उसका टेंडर भी हुआ और उस पुल को स्वीकृत कराने में मैंने पिछले सरकार में विपक्ष में भी घोषणा कराई थी। उसमें विपक्ष में घोषणा कराने के बाद भी ग्यारह लाख रुपए प्रथम चरण के पैसा आया था, जिसमें हमारी सोइल टेस्टिंग और वगैरह जो अन्य टेस्टिंग होती है वो हुई। उसके तुरंत बाद हमने माननीय मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के नेतृत्व में मैंने उसको घोषणा कराई और घोषणा कराने के बाद वर्ल्ड बैंक से हमने पैसा भी स्वीकृत किया, वर्ल्ड बैंक का पैसा भी आया। पैसा आने के बाद उन्होंने टेंडर भी लगाया। टेंडर लगाने के बाद किसी कॉन्ट्रैक्टर ने उस पर टेंडर नहीं डाला। ये उनकी कॉन्ट्रैक्टरों की कमी रही होगी, मेरी कमी नहीं रही। मेरा प्रयास रहा उत्तर नानकमत्ता का सतत विकास करना है। नानकमत्ता का विकास करने के उपलक्ष्य से मैं यहाँ इस विधानसभा में बैठा हूँ। अब रही बात, जब उन्होंने टेंडर नहीं डाला, उसके जस्ट पाँच सात दिन बाद कोविड पूरे विश्व में आया और कोविड आने से कुछ पैसा जो विश्व बैंक का था वो सौ करोड़ रुपए कोविड फंड में चला गया। कोविड फंड में जाने के कारण हमारा ये जो प्रोजेक्ट है ये पेंडिंग पड़ा है, लेकिन ये प्रोजेक्ट हमारा गतिमान है। अभी भारत सरकार को इसका हमारा सीआरएस फंड से गया है, वो प्रस्ताव गया है और उत्तराखंड सरकार से पुष्कर सिंह धामी जी इसको देने के लिए मतलब स्वीकृति देने के लिए तैयार है। पूरी डीपीआर तैयार है। मुझे लगता है कि ये बहुत जल्दी इसका निर्माण कार्य होगा। एक बात। दूसरी, आप मुझसे मैं बता रहा हूँ कि जो कभी भी का, काम नहीं हो सकते हैं वो काम काम DrPremSinghRana ने किए हैं नानकमत्ता विधानसभा में। आपको मैं बताना चाह रहा हूँ कि ये जो हमारा वर्की डांडी से लेके चैतुआ खेड़ा, देवीपुर, गिद्धौर और ऐस्ता, इस रोड को, रोड की हमने स्वीकृति दे दी, वित्तीय स्वीकृति मिल गई है, टेंडर प्रक्रिया ओपन हो गई, आजकल में उसका टेंडर डल जाएगा और बहुत जल्दी अक्टूबर फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक से उसमें निर्माण कार्य करेंगे। जो कभी जीवन में जब से सृष्टि की रचना हुई है, जब से व्यक्ति ने जन्म लिया है, तब से वो जंगलों में घूमते रहे, जंगलों में पैदल आते रहे। आज हमने उसको पुल भी पुल भी दे रहे हैं, रोड भी दे रहे हैं, जिसमें हमने प्रथम चरण में पाँच करोड़ बयासी लाख रुपए लाए और सेकंड चरण में छः करोड़ बावन लाख रुपए की स्वीकृति मिल गई है और वो बहुत जल्दी निर्माण कार्य होगा। मैं आपको एक स्पष्ट कह रहा हूँ, रोडों से संबंधित नानकमत्ता विधानसभा में जो बड़ी रोडें हैं, सिर्फ कोदा खेड़ा सुनकड़ी मार्ग को छोड़कर सभी रोडें, मेरे सभी रोडों का पैसा आ गया है, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ।
अ, सर, कई बार राजनीति में व्यक्तिगत आरोप भी लगते हैं सर, अ, और व्यक्तिगत आरोप लगना भी लाजमी है, राजनीति जीवन में ऐसा होता ही है। सर, जब आप पर व्यक्तिगत लांछन लगाए जाते हैं, आप उन्हें कैसे देखते हैं?
देखिए, चाहे वो विपक्ष हो, चाहे वो दूसरा जो हम लोगों से भेदभाव रखने वाला व्यक्ति हो, वो आरोप लगा सकता है, उसका उसका राइट बनता है, आरोप लगा रहा है। आरोप जो व्यक्ति काम करता है उस उसके ऊपर आरोप भी लगते हैं, जो काम ही नहीं करेगा उसको आरोप क्या लगेंगे। दूसरी बात रही कि व्यक्तिगत लाइफ पर अगर आरोप लगाना है तो ये निराधार गलत है। मेरा आदत है, मेरी आदत है कि हम हंसी मजाक ज़रूर कर रहे होंगे, अगर किसी से बात कर रहे होंगे, कोई किसी ने वॉइस कॉल या कुछ कर लिया होगा तो वो उसकी कमजोरी है और उसका विवेक करता है। लेकिन मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता है कि अगर कोई आरोप लगा रहा है चुनाव के टाइम में, कोई किसी न किसी तरह के आरोप लगाते रहते हैं, ये तो सामान्य प्रक्रिया है, ये चलती प्रचार चुनाव के समय में ये आते रहते हैं।
अ, सर, जिस तरह से हमारे अ, चूँकि हमारे किसान बाहुल्य क्षेत्र है और किसान कहीं ना कहीं आंदोलनरत है, उसको लेकर सर आप क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं भी बहुत बड़ा किसान हूँ, मेरा पूरा परिवार, मैं इसलिए कह रहा हूँ किसान इसलिए बड़ा प, मैं कह रहा हूँ थरुहट में मुझे लगता है कि अच्छी संख्या में मेरे पास ज़मीन है, तो सबसे पहले तो मैं किसान हूँ, किसान की भावनाओं को समझ रहा हूँ, किसान के भावनाओं के साथ मैं तैयार हूँ। और मैंने आज भी जितना भी किसान आंदोलन हुआ है, हम उनकी भावनाओं को समझकर माननीय मुख्यमंत्री, माननीय केंद्रीय कृषि मंत्री से भी बात की है, हमने अपने सुझाव भी दिए हैं, हमने किसानों की समस्या का समाधान हो, हम किसानों के साथ हैं और पार्टी के भी साथ हैं। हमने कभी गलत बयानबाजी नहीं की है और ना किसान के प्रति गलत कहा है। किसान हमारे भाई हैं और किसान मैं भी खुद हूँ, उस भावना को हम समझते हैं।
अ, सर मेरा आखिरी सवाल ये है कि जनता जो है एक तरह से महंगाई की मार झेल रही है और तो आपको लगता है क्या महंगाई चुनौती रहेगी?
देखिए, DrPremSinghRana के सामने नानकमत्ता विधानसभा में कोई चुनौती नहीं है। मैंने पूरा रात दिन अपना जीवन जनता के साथ समर्पित किया है। अगर कोई रुष्ट भी होगा वो संतुष्ट होकर DrPremSinghRana के यहाँ से जाएगा। आपको मैं एक एक कॉलोनी में एक एक घर जाकर मैंने वो अध्ययन किया है, वो रिसर्च किया है। और आप मेरे जब चुनाव का समय आएगा तो उससे पहले मेरे से आंकड़ा ले लेना कि डॉक्टर प्रेम इतने वोट से जीतेगा, मैं आपको रिजल्ट दे दूँगा।
सर वाटर स्पोर्ट्स का जो आपने शुभारंभ किया है, एक तरह से जनता का सवालात ये है कि उसका रेट जो प्राइस है वो ढाई सौ रुपये है, वो कहीं ना कहीं अधिक है।
देखिए, वाटर स्पोर्ट्स का जब हमने काम शुभारंभ किया था, एक ऐसी परिस्थिति में हमने विषम परिस्थिति में इसका शुभारंभ किया है। कई एजेंसियों से हमने बात की, कोई एजेंसी वाले इस काम को करने के लिए राज़ी नहीं थे। मैंने टिहरी में एक रावत जी थे, उनसे मैंने बात की और रावत जी से बात करने के बाद हमने यहाँ वाटर स्पोर्ट्स का शुभारंभ किया है। ये बात सत्य है कि यहाँ के लोगों को लग रहा है कि ढाई सौ रुपये अधिक है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जैसे हमने तो कई ए, कन, मतलब कई स्टेटों की यात्राएं करी हैं, कई स्टेट में जाकर जब हमने हम लोगों ने बोटिंग किया है तो उसमें हमने अच्छा खासा पैसा दिया है। रही बात ये नानकमत्ता हमारा पर्यटन की दृष्टि से डेवलप करने डेवलपमेंट करने के लिए हमने अभी पार्किंग की व्यवस्था करी है और नानकमत्ता में बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है माननीय मुख्यमंत्री के माध्यम से और इसको विकसित करने के लिए हमने मांगा है। रेट हो सकता है कि यहाँ के लोगों को रेट लग रहा है क्योंकि हम लोग ग्रामीण क्षेत्र से आए हैं, ग्रामीण क्षेत्रों वालों की ये भावनाएं भी रहती है कि हम लोग जब हमारे यहाँ वाटर स्पोर्ट्स का काम हो रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा हम आनंद लें, लेकिन उनकी भावनाओं को समझते हुए इस पर विचार किया जाएगा और आने वाले समय में जो बाहर के टूरिस्ट आ रहे हैं उनके सामने ढाई सौ रुपये कोई बड़ी मायने मान्यता नहीं रखता है।
अ, सर अगर आप तीसरी बार यहाँ के प्रतिनिधि चुने जाते हैं, आपका विकास का फोकस किन किन क्षेत्रों में रहेगा सर?
देखिए, तीसरी बार चुने नहीं जाते हैं, तीसरी बार तो ये आप मान के चलो कि तीसरी बार DrPremSinghRana यहाँ मौजूद है। विषय इस बात का है कि इस विधानसभा के अंदर स्वास्थ्य, शिक्षा और आपके अवस्थापना सुविधा में, चाहे वो बिजली हो, पानी हो, सड़क हो, इन चीज़ों की समस्या तीसरी बार में हम निजात सब आम पब्लिक को दिला देंगे। रही बात ये जो हमारा पर्यटन की दृष्टि से जो हम डेवलप कर रहे हैं, यहाँ जो बेरोज़गारी है, यहाँ लोग जो दैनिक मजदूरी कर रहे हैं, उन सबको भी रोज़गार मिल जाएगा।
आपने देखा कि माननीय DrPremSinghRana ने अपने बेबाकी से अपने विचार रखे, तमाम जो कठिन सवालात हैं उनके जवाब दिए। ऐसे ही हम आपके सामने चर्चा में बने रहेंगे, ऐसे ही जनता तक जनप्रतिनिधियों की आवाज़ सुनाते रहेंगे। मैं रुस्तम सिंह राणा, कैमरामैन किशन के साथ tharu samachar.